Welcome to my YouTube channel the light of knowledge. Previous lecture में हमने डिस्कस किया था difference between compound and mixture and difference between ionic compound and covalent compound. आज हम एक नए टॉपिक के साथ जो है अपना वीडियो रिकॉर्ड करने लगे हैं। आज का टॉपिक सबसे पहले आपके पास क्या छोटी छोटी टर्म्स हैं वो देखेंगे कि वो क्या कह रही हैं आपको टर्म्स। पहली टर्म आपके पास है सिंबल। सिंबल क्या होता है? हम किसी भी चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए जो एक स्पेसिफिक सिंबल यूज़ करते हैं, एक इलामत यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक ह्यूमन बीइंग हो, अब आपकी अपनी शनाख्त है, ठीक है, आपको बुलाने के लिए, आपको पुकारने के लिए आपके पेरेंट्स ने आपका नाम रखा है जिसके ज़रिए वो आपको बुलाते हैं, ठीक है। सेम यही हिसाब हमारे पास जो है ना वो क्या है, हमने हर एलिमेंट का एक नाम रख दिया, ठीक है, एक नाम रख दिया। अब उस एलिमेंट को के नाम की हमने छोटी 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 एब्रीवेशंस बना ली हैं। उन छोटी छोटी एब्रीवेशंस का क्या वो हमारे फ़ायदा होता है कि जब हम ड्यूरिंग रिएक्शन करवा रहे होते हैं तो रिएक्शन में हम क्या करते हैं, हम बजाय इसके पूरा पूरा लंबा लंबा नाम लिखें, हम क्या करते हैं उसकी वो जो मुखफ़्फ़ हमने बनाए होते हैं ना उनको, उनका यूज़ करते हुए हम केमिकल फार्मूला भी बना लेते हैं, केमिकल इक्वेशन भी शो कर देते हैं कि इस केमिकल इक्वेशन में ये चीज़ इसके साथ जाकर जुड़ी है। बजाय इसके हम अगर मिसाल के तौर पे हाइड्रोजन और क्लोरीन के दरमियान चलो रिएक्शन हमारा हो रहा है, तो बजाय इसके कि मैं हाइड्रोजन और क्लोरीन बड़ा बड़ा लिखूं, मैं क्या करूँगी, हाइड्रोजन का जो सिंबल कैपिटल एच है वो लिख दूँगी और क्लोरीन का सी एल कैपिटल सी और स्मॉल एल जो हमने सिंबल बनाया हुआ है वो लिख दूँगी। तो सिंबल का हमें ये फ़ायदा है कि हम जो हमारे लंबे नाम हैं हमारे पास हमारे elements के, उनको शॉर्ट फॉर्म में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं थ्रू Symbols. ठीक हो गया। अब सिंबल हमारे पास किस फॉर्म, कि, किस स्लैंग वर्ड्स में हमारे पास हो सकता है? सिंबल हमारे पास इंग्लिश वर्ड में हो सकता है, लैटिन में, ग्रीक में, जर्मन वर्ड्स में। अब सिंबल लिखने का तरीका क्या होता है? अब कुछ ऐसे आ, आ, होते हैं elements होते हैं जिनके सिंबल सिंपल एक वर्ड पर जो है वो कंसिस्ट होते हैं। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन ले लें, लेकिन एक कुछ सिंबल ऐसे होते हैं जो दो वर्ड्स पे होते हैं, तो क्या करते हैं हम उसमें पहला वर्ड जो है वो बड़ा लिख देते हैं और दूसरा वर्ड जो है वो हमारा लोअर केस में होता है। एक अपर केस में होता है और दूसरा लोअर केस में होता है। तो सिंबल का हमें क्या फ़ायदा हुआ? सिंबल हमारे पास किसी भी एलिमेंट के बड़े नेम को शॉर्ट फॉर्म में जो है एज अ निक नेम कह लें कि उसको रिप्रेजेंट करने में हमारे पास सिंबल की ज़रूरत होती है, ठीक है। और हम पीरियोडिक टेबल में जो है ना वो अपने elements को सिंबल की फॉर्म में ही रिप्रेजेंट करते हैं। हाइड्रोजन, क्लोरीन, बोरॉन, उसके बाद ब्रोमियम, ये सारे जो है इनकी एब्रीवेशन के ज़रिए जो है हम इनके सिंबल को जो है वो शो करते हैं ताकि हमें पता चल सके कि ये एलिमेंट कौन सा है। फिर उसके बाद आपके पास आ जाता है Atomic number और atomic mass क्या है। मैंने आपको बताया था कि एटम एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है जो कि कंसिस्ट करता है हमारे पास इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन में हमारे पास नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन हमारे पास न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो अब हमारे पास जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं ना वो हमारे पास एटम में न्यूक्लियस के, एटम के न्यूक्लियस में मौजूद होते हैं। एटम कुछ की, की इस तरह की शेप होती है कुछ, ठीक है, ये मैं प्लेनर बना रही हूँ वरना स्पेस वाली होती है। अब क्या है, ये इसका जो है ये न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस पॉजिटिव होता है क्योंकि यहाँ पर हमारे पास प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होते हैं। न्यूट्रॉन का तो कोई चार्ज होता ही नहीं है, लेकिन प्रोटॉन का चार्ज होता है जिसकी वजह से हमारा न्यूक्लियस भी पॉजिटिव होता है। तो क्या है हमारे पास Atomic number है number of proton in nucleus. जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन हमारे पास न्यूक्लियस में मौजूद होंगे वो हमारे पास कहलाएंगे Atomic number ऑफ एटम। ठीक हो गया, Atomic number ऑफ एटम। जबकि atomic mass क्या होता है, ये सम होता है number of proton plus number of neutron in nucleus. जब आप नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन दोनों को सम कर देते हो तो आपके पास atomic mass बनता है। आप Atomic number को रिप्रेजेंट करते हो जी से, जबकि atomic mass को रिप्रेजेंट करते हो ए से, कैपिटल ए से। ठीक हो गया। अब फॉर एग्जांपल आपके पास कार्बन में सिक्स प्रोटॉन मौजूद हैं तो इसका Atomic number होगा सिक्स। ठीक है, इसका Atomic number होगा सिक्स। और इसी तरह हमारे पास नंबर ऑफ प्रोटॉन अब कार्बन में सिक्स है, इसी तरह नंबर ऑफ न्यूट्रॉन भी हमारे पास सिक्स है। तो जब नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन को हम प्लस करेंगे तो हमारे पास आंसर ट्वेल्व आएगा, जो कि हमारे पास atomic mass है कार्बन का। ठीक है, atomic mass कार्बन का ट्वेल्व है और Atomic number हमारे पास कार्बन का जो है वो सिक्स है। ठीक हो गया। अब क्या है, आप अब क्या, क्या मुख्तलिफ एटम्स में जो है ना क्या होता है कि कभी-कभी नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन <clears throat> सेम होते हैं, लेकिन कुछ एटम्स ऐसे होते हैं उसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन डिफरेंट होने की वजह से वो आइसोटोप एक अलग सा टॉपिक है, तो वो वो बन जाते हैं। तो क्या होता है हमारे पास जो अरेंजमेंट है पीरियोडिक टेबल की, ये आपको मैं एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ कि पीरियोडिक टेबल में जो हमारे पास अरेंजमेंट है हमारे elements की on the basis of number और Atomic number है। ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन की बेसिस पे है, क्योंकि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन डिफरेंट हो सकते हैं जिसकी वजह से atomic mass ऊपर नीचे हो जाता है। अब देखें क्या कहते हैं, जो कार्बन ट्वेल्व है उसका atomic mass ट्वेल्व है, जबकि कार्बन थर्टीन भी है जिसका atomic mass थर्टीन है, है तो वो कार्बन ही। तो कार्बन के हम सिर्फ उसके Atomic number की बेस पर उसको हमने पीरियोडिक टेबल में बेस किया होता है। ये आपकी टोटली जो है ना वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रही हूँ। उसके बाद आपके पास आ जाता है relative atomic mass. Relative atomic mass क्या है, ठीक है, रिलेटिव होता है किसी चीज़, रिलेटिव आप किस लिए यूज़ करते हो, जब आप किसी चीज़ को किसी दूसरी चीज़ से कंपेयर करते हो ना, रिलेट करते हो, तब आप वर्ड रिलेटिव यूज़ करते हो। ठीक है, रिलेटिव atomic mass क्या है? रिलेटिव atomic mass हमारे पास एवरेज मास है किसी भी एटम का। ठीक है, किसी भी एटम का एवरेज atomic mass है जब आप उसको कंपेयर करते हो किससे, सी ट्वेल्व के, सी ट्वेल्व एक आइसोटोप है, सी ट्वेल्व के जो है वो atomic mass से। जब आप किसी एटम ये के किसी एलिमेंट के एटम का atomic mass कंपेयर करते हो सी ट्वेल्व के atomic mass के साथ, तो आप उसको नेम दे देते हो relative atomic mass. It is an average mass of an atom of an element as compare to the mass of one atom of C twelve isotope. आप क्या कर रहे हो, एक एटम के atomic mass को कंपेयर कर रहे हो एक एटम किस, किस, किस एटम से, सी ट्वेल्व के एटम से। ठीक हो गया, इसको आप कह देते हो रिलेटिव atomic mass. अब रिलेटिव atomic mass का आपके पास यूनिट क्या है, atomic mass unit. ये ए एम यू आपने प्रीवियस lecture में जब आपने ग्राम atomic mass देखा था तो वहाँ पर आपने ए एम यू देखा था, ठीक है, कि आप ए एम यू का ग्राम से जो है वो रिप्लेस कर रहे थे, तो ये वही ए एम यू है, atomic mass unit A M U. It is a unit of relative atomic mass. The relative atomic mass is the one twelfth of mass of of an atom of one carbon twelve. वो क्या कहता है, वो कहता है ये हमारे पास रिलेटिव atomic mass का यूनिट है और हमारे पास जो रिलेटिव atomic mass का atomic mass unit है ना, ये अगर आप एक कार्बन मतलब कार्बन ट्वेल्व के मास के बारह हिस्से कर लो ना, तो उसका वो बारहवां हिस्सा इक्वल होगा हमारे पास वन ए एम यू के। ठीक है, कि जिस तरह आपके पास सी ट्वेल्व है, सी ट्वेल्व है आपके पास, सी ट्वेल्व है, अगर आप उसे बारह पोर्शंस में डिवाइड कर लो उसके मैस के, ठीक है, उसके मैस के बारह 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 हिस्से कर लो, तो जो ए, एक ए एम यू होगा ना वो इक्वल होगा उसके बारहवें हिस्से के। ठीक हो गया, तो one A M U is equal to one point six multiply ten raise to power twenty four gram. ये हमारे पास ट्वेल्थ पार्ट है किसका, atomic mass of carbon twelve के। ठीक है, तो यहाँ पर आपका lecture सम अप हो गया, जिसमें आपने देखा कि सिंबल क्या है, उसके बाद देखा आपने atomic number क्या है, atomic mass, इन दोनों में डिफरेंस देखा है, रिलेटिव atomic mass देखा है और atomic mass unit देखा है कि atomic mass unit आपके पास क्या है। फिर उसकी वैल्यू देखिए कि वन ए एम यू आपके पास इक्वल होता है twelfth part of mass of carbon twelve, जिसकी वैल्यू है हमारे पास one point six six multiply ten raise to power minus twenty four gram. I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।